नमस्कार, मैं हूं दिव्या और आज के साप्ताहिक रोजगार समाचार में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे BCECEB, Northern Railway, BEL, IOCL, RRC, SIDBI, SBI और MCL में रिक्त पदों की। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे recruitment organisation Bihar combined entrance competitive examination board के द्वारा निकाली गई रिक्तियों की। इस डिपार्टमेंट का नाम Bihar state food and civil supply corporation limited है। इस पोस्ट का नाम lower divisional clerk, quality controller, accountant, assistant, account officer और असिस्टेंट मैनेजर है। टोटल वैकेंसीज इसमें 526 पोस्ट पर है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो graduation with good knowledge of basic computer application and typing या बैचलर इन साइंस या बीएससी इन एग्रीकल्चर या फूड साइंस या फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी या एग्रीकल्चर या इंजीनियरिंग या बीटेक और बीई इन बायोटेक्नोलॉजी या बीकॉम या सीए या पीजी या एमबीए या पीजीडीबीएम होना चाहिए। आगे हम बात करते हैं एज लिमिटेशन की, तो न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष रखी गई है और अधिकतम उम्र सीमा 37 वर्ष पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए 40 वर्ष रखी गई है। साथ ही साथ इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। वही हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की, तो अनरिजर्व, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए बारह सौ रुपये और एससी, एसटी और पीएच के लिए छः सौ रुपये लगेंगे। इसका लास्ट डेट दो एक दो हज़ार तेईस है। ये जो भी जानकारी थी वो संक्षिप्त थी, विस्तृत जानकारी के आपको विजिट करना होगा B C E C E board dot Bihar dot government dot in पे। दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन में Northern Railway Central Hospital New Delhi की। इसमें पोस्ट का नाम है सीनियर रेसिडेंट्स और इसमें कुल मिलाकर 25 पद रिक्त हैं। और इसके स्पेशलिटी की हम बात करें तो anaesthesia, general medicine, general surgery, pathology, paediatrics, radiology, oncology, orthopaedics और ऑप्थो ऑप्थल्मोलॉजी है। वहीं हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो पीजी डिग्री और डिप्लोमा या डीएम या डीएनबी और इक्विवेलेंट इन रेलेवेंट डिसिप्लिन होना चाहिए। एज लिमिटेशन की बात करें तो मैक्सिमम उम्र सीमा सैंतीस वर्ष दी गई है। और एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ कोई आवेदन शुल्क नहीं लगना है। वही इंटरव्यू का डेट तीन जनवरी और चार जनवरी 2023 निर्धारित की गई है। ये जो भी जानकारी थी वो संक्षिप्त थी। यदि आप विस्तृत जानकारी जानना चाहते हैं तो आपको official website N R dot Indian railways dot government dot in पर विजिट करना होगा। अब हम तीसरे नंबर पर रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की।
इसके पोस्ट का नाम प्रोजेक्ट इंजीनियर है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 32 पोस्टों पर खाली हैं। वही हम डिसिप्लिन की बात करें तो electronics, mechanical engineering, educational qualification में बीई या बीटेक इन रेलेवेंट डिसिप्लिन होना ज़रूरी है। इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन एंड या ईएनटी, टेलीकम्युनिकेशन और मैकेनिकल विथ 55% मार्क्स। वहीं S C, S T, P W D के लिए पासिंग मार्क्स होना ही अनिवार्य है। साथ ही साथ दो वर्ष का वर्किंग एक्सपीरियंस भी आपको होना ज़रूरी है। वहीं हम उम्र सीमा की बात करें तो इसमें अधिकतम उम्र सीमा बत्तीस वर्ष रखी गई है। यदि आवेदन शुल्क की बात करें तो P W B D, S C, S T के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है और अन्यों के लिए चार सौ बहत्तर रुपये रखे गए हैं। वहीं लास्ट डेट की बात करें तो 24 दिसंबर 2022 इसका लास्ट डेट है। ये जो भी जानकारी थी वो संक्षिप्त थी। यदि आपको विस्तृत जानकारी चाहिए तो आपको B E L dash India dot in पर विजिट करना होगा। चौथे रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन की यदि हम बात करें तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड है। वही हम पोस्ट की बात करें तो trade apprentice, technician apprentice, graduate apprentice है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात एक हज़ार सात सौ चौवालीस पदों पर रिक्ति है। इस ट्रेड का नाम fitter electrician, electronics mechanic, instrument mechanic, machinist, data entry operator, retail sales, retail sales associate है। वहीं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की यदि हम बात करें तो क्लास टेंथ विथ आईटीआई या टेन प्लस टू या डिप्लोमा या bachelor degree in relevant trade होना आवश्यक है। वहीं हम उम्र सीमा की बात करें तो 18 वर्ष से लेकर 24 वर्ष तक होना जरूरी है। यदि एप्लीकेशन फ़ी को देखें तो यहाँ कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लिया जाना है। अंतिम तिथि की बात करें तो तीन एक दो हज़ार तेईस इसकी अंतिम तिथि है। ये सभी जानकारी संक्षिप्त थी। यदि आपको विस्तृत जानकारी चाहिए तो आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट I O C L dot com पे विजिट करना होगा। पांचवें रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन की यदि हम बात करें तो railway recruitment cell central railway Mumbai है। वही इसके पोस्ट का नाम ट्रेड अप्रेंटिस है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ 2422 पोस्ट पर रिक्तियां हैं। वहीं इसके हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ क्लास पास होना 50% मार्क्स से ज़रूरी है और आईटीआई और इससे कोई भी संबंधित ट्रेड में होना अनिवार्य है। वहीं इसके उम्र सीमा की यदि हम बात करें तो 15 वर्ष से लेकर 24 वर्ष तक होना ज़रूरी है और इसके साथ ही आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ सौ रुपये आवेदन शुल्क लगेंगे। लास्ट डेट की बात करें तो पंद्रह एक दो हज़ार तेईस इसका अंतिम तिथि है। ऑफिशियल वेबसाइट W W W dot R R C C R dot com है। यहाँ आपको विस्तृत जानकारी मिल जाएगी। छठे रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन की यदि हम बात करें तो small industries development bank of India है।
इसके पोस्ट का नाम असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए है। यहाँ पे कुल रिक्त पद सौ हैं और यहाँ शैक्षणिक योग्यता में masters degree in any faculty preferably from commerce या इकोनॉमिक्स, मैनेजमेंट सब्जेक्ट या बैचलर डिग्री इन लॉ या बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल या C A, C S, C W A, C F A, C M A और पी एच डी होना ज़रूरी है। वहीं इसके हम उम्र सीमा की बात करें तो 21 वर्ष से 28 वर्ष तक उम्र सीमा होना अनिवार्य है। वहीं इसके एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एस सी, एस टी और P W B D category के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये और अनरिजर्व ओ बी सी के लिए नौ सौ पच्चीस रुपये। वहीं डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। इसका लास्ट डेट तीन जनवरी 2023 है। ये जानकारी संक्षिप्त, यदि आपको विस्तृत जानकारी चाहिए तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट www.sidbi.in पे विजिट करना होगा। साथ में रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन की हम बात करते हैं जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए है। इसके कैडर की यदि हम बात करें तो स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर है और वहीं इसके पोस्ट की यदि हम बात करें तो deputy manager, executive sector credit specialist, data protection officer है। वहीं यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज चौवन पोस्ट पर है। वहीं इसके शैक्षणिक योग्यता की यदि हम बात करें तो ग्रेजुएशन या बीई या बीटेक या एमई या एमटेक या पीजी या सीए या एमबीए या पीजीडीएम होना चाहिए। वहीं इसके उम्र सीमा की बात करें तो इसमें न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा 45 वर्ष है। वहीं इसके आवेदन शुल्क की यदि हम बात करें तो अनरिजर्व्ड ओबीसी या ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ पचास रुपये, वहीं एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। वहीं इसके हम लास्ट डेट की बात करें तो उनतीस बारह दो हज़ार बाईस इसका अंतिम तिथि है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट की यदि हम बात करें तो www.sbi.co.in है। यहाँ पर आपको विस्तृत जानकारी मिल जाएगी। अब हम आठवें रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं जो महानदी कोल फील्ड्स लिमिटेड है। वहीं उसके पोस्ट को देखें तो जूनियर ओवरमैन, माइनिंग सरदार, सर्वेयर है। इसके कुल पद दो सौ पंचानवे हैं। वहीं वहीं इसके शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो टेन प्लस टू या डिप्लोमा या डिप्लोमा इन माइनिंग इंजीनियरिंग या माइन सर्विंग होना जरूरी है। वहीं इसके उम्र सीमा की बात करें तो न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा 30 वर्ष है। वहीं इसके आवेदन शुल्क की बात करें तो अनरिजर्व्ड ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए एक हज़ार रुपये और जीएसटी एक सौ अस्सी रुपये लगेंगे। S C, S T, P W B D, E S M और फीमेल या एम्प्लॉय ऑफ कैंडिडेट या फिर जो एम्प्लॉय होंगे कोल इंडिया लिमिटेड के, उनके लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। इसका लास्ट डेट तेईस जनवरी 2023 है। ये सभी जानकारी संक्षिप्त थी। यदि आपको जानकारी विस्तृत से चाहिए तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट www.mahanadicoal.in पे जाना होगा। आज के इस रोजगार समाचार में इतना ही। धन्यवाद।